Hello everyone, welcome to A A online solution. मैं हूं अशफाक, कैसे आप सभी? तो आज मैं आपके लिए 2020 में पूछा गया यानी कि Question Bank ये है और पार्ट टू वीडियो है, और इस वीडियो में सिर्फ दो ही सवाल बताऊंगा। और नेक्स्ट टाइम से जैसे कि ये हिस्ट्री का सवाल है और फिर मैं आपको इकोनॉमिक्स का बताऊंगा, आपका ज्योग्राफी का बताऊंगा, तो इसमें दो पार्ट नहीं बनाऊंगा, उसमें मैं एक ही कर दूंगा। जो शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन एक ही वीडियो में प्रोवाइड कर दूंगा ताकि वीडियो ज़्यादा ना बने और आप एक ही वीडियो से हिस्ट्री का 2020 में जो फ़र्स्ट शिफ्ट का आया हुआ प्रश्न है वो आपको आराम से मिल जाए। पे फ़र्स्ट शिफ्ट, ठीक है, ये फ़र्स्ट शिफ्ट में आया हुआ सवाल है। तो सवाल देखते हैं, सवाल ये सवाल है लॉन्ग वाला है ना, लॉन्ग सवाल है, पाँच नंबर का सवाल है। यहाँ पे कम से कम आपको अच्छा 200 के आसपास मतलब लिखना पड़ेगा 200 वर्ड में। सवाल है कि इटली के एकीकरण में मेजनी, कावूर और गैरीबोल्डी के योगदान बताएं। बहुत इंपॉर्टेंट है और ये 2020 में आया हुआ सवाल है, ठीक है। आंसर देखें यहाँ पे, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नहीं तो फिर आपको मैं इसका पीडीएफ भी शेयर कर दूंगा, ठीक है। इटली के एकीकरण में मेजनी, कावूर और गैरीबोल्डी के निम्नलिखित योगदान है। तो पहले मेजनी के बारे में बताना है, फिर कावूर के बारे में बताना है, उसके बाद फिर आपको गैरीबोल्डी के बारे में बताना है, ठीक है। इतना बताएंगे तब जाकर के आपका ये क्वेश्चन पूरा हो पाएगा। तो पहले मेजनी के बारे में लिखते हैं। यहाँ है कि मेजनी साहित्यकार गणतांत्रिक विचारों का समर्थक और योग्य सेनापति था। ये आपको ऑब्जेक्टिव सवाल में देखने को मिलता है कि मेजनी कौन था, तो इतना सारा आंसर देते हैं। दो नंबर में सवाल आता है कि मेजनी साहित्यकार गणतांत्रिक विचारों का समर्थक और योग्य सेनापति था। मेजनी संपूर्ण इटली का एकीकरण कर उसे एक गणराज्य बनाना चाहता था, यानी कि इटली का एकीकरण कौन करना चाहता था? मे, मे, मेजनी ने, और एक गणराज्य बनाना चाहता था। जबकि सार्डिनिया पीडमोंट शासक चार्ल्स एल्बर्ट अपने नेतृत्व में सभी प्रांतों का विलय चाहता था, यानी कि इसके उल्टा था। ये चाहता था, मेजनी चाहता था कि हम इटली का एकीकरण कर लें, लेकिन वहाँ पे सार्डिनिया और पीडमोंट शासक जो है चार्ल्स एल्बर्ट अपने नेतृत्व में सभी प्रांतों का विलय करना चाहता था। उधर पोप भी इटली को धर्मराज्य बनाने का पक्षधर था, पोप। इस तरह विचारों के टकराव के कारण इटली के एकीकरण का मार्ग अवरुद्ध हो गया, है ना। इस तरह सभी लोग अपना अपना विचार करने लगा, तो इस तरह से इटली का एकीकरण नहीं हो पाया, रुक गया। कालांतर में ऑस्ट्रिया द्वारा इटली के कुछ भागों पर आक्रमण किए जाने लगे, जिसमें सार्डिनिया के शासक चार्ल्स एल्बर्ट की पराजय हो गई। ऑस्ट्रिया के हस्तक्षेप से इटली में जानवादी आंदोलन जनवादी जनवादी आंदोलन को कुचल दिया गया। इस प्रकार मेजनी की पुनः हार हुई और वह पलायन कर गए, यानी कि नहीं, मेजनी जो है यहाँ पे एकीकरण जो है नहीं कर पाया। तो इन्होंने बहुत कोशिश किया लेकिन लेकिन नहीं कर पाए। वो बोला नहीं, इस प्रकार मेजनी की पुनः हार हो गई और वह पलायन कर गए। फिर बोलता उन्नीस सौ अड़तालीस तक इटली के एकीकरण के लिए किए गए प्रयास वस्तु वस्तुतः असफल रहे, परंतु धीरे धीरे इटली में इन आंदोलन के कारण जन जागरूकता बढ़ती रही और राष्ट्रीयता की भावना तीव्र होती रही। इटली में सार्डिनिया पिडमोंट का नया शासक विक्टर इमैनुअल राष्ट्रवाद विचारधारा का विचारधारा का था और इसके प्रयासों से इटली के एकीकरण का कार्य जारी रहा। अपनी नीति की क्रिया क्रियान्वयन के लिए विक्टर इमैनुअल ने काउंट कावूर को प्रधानमंत्री नियुक्त किया। तो जान रहे यहाँ पे कितना बहुत बड़ा यहाँ पे बताया जा रहा है कि कौन यहाँ पे जो इटली का जो एकीकरण जो होने था तो मेजनी ने बहुत उपाय किया लेकिन हो नहीं पाया था। लेकिन उन्नीस सौ अड़तालीस के बाद इसका चलता रहा, ये सब बातें चलती रही और लोगों में जन जागरूकता पैदा हुआ। ज़ाहिर से किसी भी देश, किसी भी राष्ट्र विकास कब करेगा? जब लोग जागेगा, है ना, जब लोग जागरूक होगा तो लोग जन जन जागरूकता में बढ़ी और राष्ट्रीयता की भावना बढ़ी, अपने देश के बारे में जो प्यार मोहब्बत वो भावना बढ़ी तो तीव्र हो गई। और उन्होंने उनको लगा कि नहीं हमको भी यहाँ भी एकदम गणराज्य चाहिए यहाँ पे, है ना। तो इटली में सार्डिनिया पिडमोंट का नया शासक फिर कौन था? विक्टर इमैनुअल था, राष्ट्रवादी विचारधारा का था, है ना, राष्ट्रवादी के लिए था। और उसके प्रयास से उन्होंने इतना प्रयास किया कि इटली के एकीकरण का कार्य जारी रखा और अपनी नीति के क्रियान्वयन के लिए विक्टर इमैनुअल को काउंट कावूर को प्रधानमंत्री नियुक्त कर दिया। विक्टर इमैनुअल जो था वो काउंट कावूर को प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। तो ये सवाल आपको ऑब्जेक्टिव में देखने को मिलता है कि विक्टर इमैनुअल ने काउंट कावूर को किस पद पर नियुक्त किया, तो आप बोलते हैं प्रधानमंत्री के पद पर। तो ये आपका किसका भूमिका निकल गया, योगदान अभी मेजनी का पता है, अभी कावूर का यहाँ पे भूमिका बताना है, योगदान बताना है और गैरीबाल्डी के भी बताना है। तो इटली के एकीकरण में ये तीन है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सवाल याद रखना बहुत जरूरी है, ठीक है। और इसको रटिए नहीं, समझिए सिर्फ। देखिए काउंट कावूर के बारे में बोला जा रहा है कि काउंट कावूर एक सफल कूटनीतिक और राष्ट्रवादी था। तो याद रखिएगा कि काउंट कावूर तो कौन था, एक सकल कूटनीतिज्ञ था। सवाल ऐसे भी आता है इनमें से काउंट कावूर कौन थे, तो कूटनीतिक राजनीतिक ऐसे इस तरह देता है। तो कूटनीतिक एवं राष्ट्रवादी का था। वह इटली एकीकरण में सबसे बड़ा बाधा ऑस्ट्रिया को मानता था। ऑस्ट्रिया जो एक अलग देश था जिसकी राजधानी वियना है, ठीक है, तो ऑस्ट्रिया को सबसे बड़ा बाधा कौन मानता था, काउंट कावूर मानता था। अतः उसने ऑस्ट्रिया को पराजित करके करने के लिए फ्रांस के दोस्ती का हाथ मिला लिया। यानी कि इसको लगा कि ऑस्ट्रिया जो है इटली के एकीकरण में सबसे बड़ा बाधा है। काउंट कावूर को ऐसा लगा कि ऑस्ट्रिया सबसे बड़ा बाधा है, इसलिए ऑस्ट्रिया को हरा दिया जाए। और ऑस्ट्रिया को हराने के लिए उन्होंने क्या किया, फ्रांस से दोस्ती कर लिया। चलो इसके बारे में और है इधर बताते हैं, यहाँ देखें, दिख रहा आपको जी। यहाँ बोला कि उन्नीस सौ तिरपन से चौवन ईस्वी के क्रीमियम युद्ध में, देखिए याद रखें क्रीमियम युद्ध कब, उन्नीस सौ तिरपन से चौवन के क्रीमियम युद्ध में कावूर ने फ्रांस की ओर से युद्ध की सम्मिलित सम्मिलित होने की घोषणा कर दी और फ्रांस का राजनीतिक समर्थन हासिल किया। उन्नीस सौ अठारह सौ बासठ ईस्वी तक दक्षिण इटली, रोम तथा वेनेशिया को छोड़कर बाकी रियासतों का विलय रोम में हो गया और सभी ने विक्टर इमैनुअल को शासक बना दिया। यानी कि सब मिलकर फिर विक्टर इमैनुअल को क्या कर दिया, शासक बना दिया। ओके, यहाँ तक तो समझ में आ गया कि आपका काउंट कावूर का योगदान क्या रहा। अब यहाँ पे जरा देखें गैरीबॉल्डी का क्या योगदान रहा। बहुत अच्छा इसके इसका भी सवाल आता है देखने के लिए। कभी कभी तो यूं ही आता है कि गैरीबॉल्डी के योगदान के बारे में लिखूं। देखो यहाँ से आपका एक सवाल तो क्लियर हो रहा लॉन्ग वाला है ना, कि इटली के एकीकरण में ये तीनों का योगदान। सवाल अलग अलग भी दे सकता है कि मेज इटली के एकीकरण में मेजनी का योगदान बताए तो सिर्फ मेजनी वाला लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है। इटली के एकीकरण में काउंट कावूर का योगदान बताए, सिर्फ काउंट कावूर का लिखना पड़ेगा। इटली के एकीकरण में गैरीबॉल्डी का क्या योगदान था, क्या भूमिका थी, तो सिर्फ गैरीबॉल्डी के बारे में लिखना पड़ेगा, है ना। और वो मिलेगा आपको दो नंबर के आसपास, दो या तीन नंबर का रहेगा सवाल। फिलहाल यहाँ पे देखें वही तीनों को मिला करके एक लॉन्ग सवाल बन जाता है। इसी बीच महान क्रांतिकारी गैरीबॉल्डी शासक क्रांति के द्वारा दक्षिण इटली रियासतों के एकीकरण तथा गणतंत्र की स्थापना करने का प्रयास किया। यानी कि गैरीबॉल्डी इसी के दरमियान क्रांतिकारी था, है ना। गैरीबॉल्डी शासक क्रांति द्वारा दक्षिण इटली में रियासतों को एकीकरण, रियासतों को एकीकरण तथा गणतंत्र की स्थापना करने का प्रयास कर रहा था। गैरीबॉल्डी ने अपने कर्मचारियों तथा स्वयंसेवकों की सशस्त्र सेना बनाई। गैरीबॉल्डी अपने कर्मचारी को क्या किया, कर्मचारियों को तथा स्वयंसेवकों की सशस्त्र सेना बनाई। उसने अपने सैनिकों को लेकर इटली के प्रांत सिसिली और नेपल्स पर आक्रमण कर दिया। ये याद रखेंगे, कौन, गैरीबॉल्डी ने किसको सिसिली और नेपल्स पर क्या कर दिया, आक्रमण कर दिया। इन रियासतों की अधिकांश जनता बुर्बो राजवंश के निरंकुश शासन से तंग होकर गैरीबॉल्डी के समर्थन बन गई, है ना। तंग आ गया, फिर क्या किया गैरी, चूंकि गैरीबॉल्डी वहाँ पर राष्ट्रवादी था, राष्ट्रवादी भावना बता रहा था, लोगों को राष्ट्रवाद के बारे में बता रहा था, तो लोग जो वहाँ पे क्या कहते गैरीबॉल्डी के समर्थन में आ गया। गैरीबॉल्डी ने यहाँ गणतंत्र की स्थापना की तथा विक्टर इमैनुअल को के प्रतिनिधित्व के रूप में वहाँ की सत्ता संभाली। यानी कि विक्टर इमैनुअल के प्रतिनिधित्व के रूप में ही वहाँ जो है उन्होंने क्या किया, सत्ता संभाली। दक्षिण इटली के जीते हुए क्षेत्र को बिना किसी संधि के गैरीबॉल्डी ने विक्टर इमैनुअल को सौंप दिया, है ना। दक्षिण इटली के जीते हुए देश को, क्षेत्र को बिना किसी संधि के, कोई संधि भी नहीं हुआ, और फिर क्या किया, गैरीबॉल्डी के गैरीबॉल्डी ने विक्टर इमैनुअल को सौंप दिया। उसने अपनी सारी संपत्ति राष्ट्र को समर्पित कर दिया। किसने, गैरीबॉल्डी ने। बहुत बड़ा योगदान दिया गैरीबॉल्डी का यहाँ पे इटली के एकीकरण में बहुत बड़ा योगदान रहा गैरीबॉल्डी का। अगर देखा जाए इनमें से, तो इनमें से अगर मेजनी और काउंट कावूर और गैरीबॉल्डी में मिलाया जाए तो गैरीबॉल्डी का यहाँ पे सबसे बड़ा योगदान यहाँ पर है। बिकॉज यहाँ पे देखो उन्होंने छोटा सा सेना तैयार किया और क्या किया, सिसिली और नेपल्स पे क्या कर दिया, आक्रमण कर दिया। शुरू से ही, मतलब छोटा से ही शुरू किया, ऐसा नहीं कि एक ही बार पूरा आक्रमण कर दिया, छोटा से ही छोटा काम किया। पहले सिसिली और नेपल्स छोटा सा रियासत था, उस पर आक्रमण कर दिया। और वहाँ पे जो आक्रमण किया तो वहाँ के जो वहाँ के जो वहाँ के जो जनता थे उनको पता था कि ये कैसे लोग हैं। गैरीबॉल्डी के बारे में जान गए थे कि ये जो है राष्ट्रवादी, तो उन्होंने उसका साथ दे दिया, साथ दिया दे दिया तो और जो बाकी राज्य था उसको बिना आक्रमण किए हुए वो वहाँ पे अपना जो है हक जमा लिया और फिर एक विक्टर विक्टर इमैनुअल को उसको सौंप दिया और अपनी सारी संपत्ति भी वहाँ पे समर्पित कर दिया। अठारह सौ उनतीस ईस्वी में इटली का एकीकरण मेजनी कावूर गैरीबॉल्डी जैसे राष्ट्रवादी नेताओं ने के योगदान के कारण पूर्ण हुआ। ओके, याद रहेगा सवाल। तो अब हमारा नेक्स्ट सवाल है जो कि ज़्यादा नहीं छोटा सा है, नई आर्थिक नीति क्या है विवेचना करें। ठीक है, नई आर्थिक नीति क्या है विवेचना करना आपको इसके बारे में। देखिए उत्तर क्या बोलते हैं, बोल्शेविक सरकार ने सत्ता संभालने ही। ओके, तो सवाल यहाँ पे है कि नई आर्थिक नीति क्या है और इसकी विवेचना करें। तो देखिए यहाँ पे सवाल क्या बोलता है कि बोल्शेविक सरकार ने सत्ता संभालने ही राष्ट्र संभालते ही राष्ट्रीय संपत्ति उत्पादन और वितरण के सभी साधनों पर सरकारी आधिपत्य स्थापित किया। इस नीति से वांछित आर्थिक सुधार नहीं हुआ। फलतः लेनिन ने 1921 में नई आर्थिक नीति यानी कि एनईपी 1921 में ना लागू की। नई आर्थिक नई नीति के अनुरूप किसानों और पूंजीपतियों को सीमित रूप से व्यक्तिगत समर्पित रखने और संपत्ति रखने की अनुमति दे दी गई। स्पष्ट व्यक्तिगत स्पष्ट का बोलता कि व्यक्तिगत संपत्ति मार्क्सवादी दर्शन के विपरीत थी, परंतु तत्कालीन परिस्थितियों में यह आवश्यक थी। तो मतलब नई आर्थिक नीति क्या है इसके बारे में लिखना है बोल रहा था, इतना काफ़ी है। ठीक है, तो फिलहाल इतना सवाल आप देखें, उसके बाद फिर आपका नेक्स्ट जब सवाल आएगा तो उसमें दो नंबर वाला सवाल यानी कि लॉन्ग और शॉर्ट दोनों एक ही बार मैं मिक्स करके दूंगा, ताकि एक बार 20 मिनट पच्चीस मिनट का वीडियो बनेगा और उसमें आपको पूरा वहाँ पे इतिहास का या तो फिर जो अलग अलग सब्जेक्ट हो उसको एक बार पूरा हो जाए। ठीक है, फिलहाल इसमें इतना ही आप जाने। और इसको जो मैं बताया हूँ ये वाला गैरीबॉल्डी, इसमें आपका गैरीबॉल्डी का योगदान आ जाएगा तो अलग से गैरीबॉल्डी का योगदान लिख देंगे आप। मेजनी के बारे में अलग अलग से चाहे तो मेजनी के बारे में लिख दीजिएगा, चूँकि देखो, और फिर आपका काउंट कावूर के बारे में आया तो काउंट कावूर के बारे में लिख देना। और इतना बोझिल नहीं समझना, इसको आप दो तीन बार पढ़िएगा तो बहुत कुछ आपको सेंटेंस माइंड में आ जाएगा। और जो इंपॉर्टेंट सेंटेंस आता है उसको अंडरलाइन कर दीजिए, ठीक है। और जैसे कहानी कैसे पढ़ते हैं उसी तरह से इसको पढ़िए, तीन चार बार पढ़िए। अगर आपको नहीं याद होता तो लिख करके कहीं दीवार पर साट दीजिए, टांग दीजिए और उसको एक बार दो बार जरूर पढ़िए, तो आपको फिर ये सवाल भी हल्का लगने लगेगा। कोई भारी से सवाल नहीं, मेजनी के बारे में बताना है, कावूर के बारे में बताना है और गैरीबॉल्डी के बारे में बताना है। तो आपका यहाँ पे देखेंगे इस तरह से सब लिखेंगे तो अपने आप आपके मन में नई नई बातें आएंगी और आप उन विचारों को क्या करेंगे, आराम से लिख देंगे। ओके, तो ये वीडियो खैर इतने ही मैं काफ़ी रखता हूँ, नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेंगे। Okay, that's all, thank you everyone.